दोस्तों, एक नया smart beta ETF आने वाला है जो ईटीएफ्स में सबसे रेवोल्यूशनरी ETF होने वाला है, बिकॉज इसके जो रिटर्न्स आए हैं पिछले 20 इयर्स में, वो अभी तक जितने भी मैंने ईटीएफ्स देखे हैं उनमें सबसे रेवोल्यूशनरी रिजल्ट्स हैं। और ख़ास बात यह है कि जैसे पिछले 4-5 साल में मार्केट बहुत बुलिश रही है, तो हम जो भी ईटीएफ्स की बैक टेस्टिंग करते हैं उसमें हमें रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं बिकॉज मार्केट बहुत बुलिश रही है। पर अगर हम पिछले 20 सालों की बात करें तो इसमें सारी तरह की मार्केट कवर हो जाती है। वो भी मार्केट कवर हो जाती है जिस समय मार्केट में डाउन ट्रेंड था, 2020 का क्रैश भी कवर हो जाता है, और साथ में पिछले कुछ सालों में जब मार्केट स्टैग्नेंट भी रही, जब मार्केट ने कोई खास मूव नहीं दिए, वो सारा कुछ कवर हो जाता है। ये सारा कुछ कवर होके ये स्लाइड जो दिखा रही है वो क्या दिखा रही है, अगर 2005 में हमने इस फंड में इन्वेस्ट किया होता तो हमारा पैसा कितना हो जाता। 1 लाख अगर आपने इन्वेस्ट किया होता निफ्टी बीज में तो आपका 1 लाख पंद्रह गुना बढ़ जाता 20 सालों में। लेकिन अगर इस फंड में, इस smart beta ETF में किया होता तो 76 टाइम्स, 76 टाइम्स आपका पैसा बढ़ जाना था। ये हो जाना था 76 लाख और 1 लाख का बनना था 15 लाख। अगर आप बात करते हो निफ्टी बीज की तो ये बनना था 15 लाख, पर in case of this smart beta ETF ये पैसा 76 लाख बढ़ जाना था, इतना ज्यादा। और खास बात ये है कि हम बात 20 इयर्स की कर रहे हैं। अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो फ्यूचर में, आप 10-20 इयर्स की ही प्लान करके करते हो। इसका मतलब ये जो रिजल्ट्स हैं, मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा इन रिजल्ट्स को हम डिपेंडेबल रिजल्ट्स कह सकते हैं, बिकॉज आने वाले 20 इयर्स में मार्केट जैसे भी परफॉर्म करती है बट एवरेज आउट हो जाती है परफॉर्मेंस। लॉन्ग टर्म में परफॉर्मेंस एवरेज आउट हो जाएगी। अगर मार्केट गिरती है, मार्केट चढ़ती है, कभी मार्केट बियरिश हो जाएगी, कभी मार्केट सुपर बुलिश हो जाएगी, कभी मार्केट स्टेगनेंट रहेगी कुछ सालों तक, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं आएगी। तो जो नेट नेट रिजल्ट्स आएंगे दैट इज पॉसिबल कि वो रिजल्ट्स इसके अराउंड ही आए। तो आई थिंक ये बहुत ही खास, बहुत ही नया तरह का और बहुत हेल्पफुल एक ETF होने वाला। और इस ETF को अभी रिलीज होने में थोड़ा टाइम लगेगा, may be by next month ये ETF का जो नेम है वो आपको पता चल जाएगा। अभी इसका एनएफओ क्लोज हो रहा है। ये जो फंड है ये इशू किया है मोतीलाल ओसवाल जो है कंपनी, उसकी तरफ से ये फंड आ रहा है। पर जो इंडेक्स है, इसका इंडेक्स पहले से ही एग्जिस्ट करता था। जो एनएसई है वो इंडेक्स पहले से ही बना देते हैं, तो इंडेक्स इसका पहले से ही था, पर इसका जो फंड है वो अब आ रहा है, यानी कि पैसा लगाने का टाइम अब आ रहा है। ठीक है, हम कुछ स्लाइड्स में, ये सारी जो स्लाइड्स हैं मोतीलाल ओसवाल जो कंपनी है उसकी स्लाइड्स यूज कर रहे हैं हम एक्सप्लेनेशंस के लिए। और मेरी ये रिकमेंडेशन नहीं है, मैं सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए आपको बता रहा हूँ। पर खास बात यह है कि आपको स्टडी करना चाहिए इस ETF को, और जितनी भी नॉलेज यहाँ पर पॉसिबल है मैं आपको दे रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि ये ETF कैसा होने वाला है। तो दोस्तों ये जो Momentum ETFs होते हैं ना, ये बहुत अलग तरह से होते हैं। इन ईटीएफ्स में जो सारी इन्वेस्टमेंट होती है, जो पैसा लगाया जाता है, वो सिर्फ इस बेस पे लगाया जाता है कि जो स्टॉक्स हैं वो कौन से स्टॉक्स हैं जो रिसेंटली परफॉर्म कर रहे हैं। देखो एक कॉन्सेप्ट है कि stocks which are going up may continue going up, और जो नीचे जा रहे हैं वो शायद नीचे ही जाते रहे। तो हम इस फिलोसफी के ऊपर बिलीव करते हैं जब हम Momentum स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, यानी कि जो ईटीएफ्स Momentum ईटीएफ्स होते हैं वो इस फिलोसफी पे बिलीव करते हैं। अब यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ, भाव भगवान है। ये बहुत ही कॉमन एक सेइंग है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है किसी भी स्टॉक में वो है उसका प्राइस। अगर उसका प्राइस आपको बता रहा है कि वो स्टॉक ऊपर जाएगा तो वो ऊपर जा सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा ऊपर जाने की, ठीक है। For momentum price is everything as stock performance forms the underlying basis for entry exit. तो Momentum जो ईटीएफ्स होंगे उनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है कि उसकी प्राइस मूवमेंट कैसी आ रही है। ऐसे स्टॉक्स को सिलेक्ट किया जाना है जिनकी प्राइस मूवमेंट सबसे ज्यादा आ रही है। यहाँ पर कंपनी की जो फंडामेंटल परफॉर्मेंस है उसको हम नहीं काउंट कर रहे क्योंकि हमने ये शॉर्ट टर्म लगाना है पैसा। अब ये जो पैसा हम नहीं लगा रहे हैं, जो ये ETF है, इस ETF में ये जो फंड है इसमें पैसा ऐसे लगता है, यानी एक तरह से जैसे मैंने आपको पहले भी कुछ स्लाइड्स में बताया कि ये जो smart beta ETFs होते हैं ये बेसिकली ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट का कॉम्बिनेशन होते हैं। इसमें पैसा जो लगाया जाता है वो शॉर्ट टर्म के लिए लगाया जाता है स्टॉक्स में। अगर वो स्टॉक्स उस फैक्टर के हिसाब से कंटिन्यू कर रहे हैं, जैसे यहाँ पर फैक्टर है Momentum, अगर वो Momentum के हिसाब से कंटिन्यू कर रहे हैं, परफॉर्म कर रहे हैं, तो उसमें पैसा कंटिन्यूड रहता है, लगाया रहता है। लेकिन जैसे ही वो स्टॉक परफॉर्म करना बंद कर देता है, उस पर्टिकुलर फैक्टर के हिसाब से बंद कर देता है, तो पैसा निकाल लिया जाता है। यानी एक तरह से ट्रेडिंग हो गई है, एक तरह से Swing Trading हो गई है, पर आपने एक्चुअली ट्रेड नहीं करना, आपने तो पैसा इसमें लगाना है, या आप इन्वेस्टमेंट करोगे, एक लमसम करते हो, या आप इसमें एसआईपी करते हो, जैसे भी करते हो, आपके लिए ये इन्वेस्टमेंट है, राइट। पर आपका पैसा कैसे चेंज होता है, कैसे एडजस्ट होता है, उसमें मैनेजमेंट कैसे होती है, वो बिहाइंड द स्क्रीन है, आपको उसमें पढ़ने की जरूरत नहीं होती। पर आपको नॉलेज होनी चाहिए कि ये जो स्टॉक्स हैं कैसे सिलेक्ट किए जाते हैं, बिकॉज अगर आप सही तरह के ईटीएफ्स में इन्वेस्ट करोगे, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करोगे, आप बहुत बड़ी वेल्थ क्रिएट कर सकते हो जस्ट राइट सिलेक्शन करने से ईटीएफ्स की, राइट। अब ये देखो, ये ग्राफिकली यहाँ पे बताया हुआ है कि अगर ट्रेंड ऊपर जा रहा है तो बाय करना है, अगर ट्रेंड नीचे जा रहा है तो सेल करना है। सिर्फ यही एक कॉन्सेप्ट है, यही एक फिलोसफी है इसमें। तो अगर ट्रेंड ऊपर चला गया, ट्रेंड सॉलिडिफाई हो जाता है, ट्रेंड रुक जाता है, उसके बाद ट्रेंड नीचे जाता है। तो जैसे ट्रेंड ऊपर जा रहा है उन्हीं स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं। अब इसमें क्या करते हैं, जो Nifty के जो 500 स्टॉक्स हैं, 500 स्टॉक्स कौन से होते हैं, उसमें लार्ज कैप भी आ जाते हैं, उसमें मिड कैप भी आ जाते हैं और उसमें स्मॉल कैप भी आ जाते हैं। ये सारे स्टॉक्स मिलाकर 500 स्टॉक्स में से 50 ऐसे स्टॉक सिलेक्ट किए जाते हैं जो इस समय Momentum सबसे ज्यादा दे रहे हैं, मतलब जो इस समय सबसे फास्ट अप ट्रेंड में है, ऐसे स्टॉक्स को सिलेक्ट किया जाता है, 50 स्टॉक्स को उन्हीं में इन्वेस्ट किया जाता है। अब ये 500 एक बहुत बड़ा लार्ज नंबर है जिसमें स्मॉल कैप भी आ रहे हैं, ठीक है। अब स्मॉल कैप में बहुत अच्छा Momentum आ जाता है, स्मॉल कैप में भी पैसा लगेगा, मिड कैप में बहुत अच्छा Momentum आता है, लार्ज कैप में Momentum थोड़ा कंपेरेटिवली कम आता है, पर जिस लार्ज कैप में आ रहा है पैसा वहां पे भी लगेगा। तो ये आपकी जो स्टॉक्स की जो डाइवर्सिफिकेशन है वो बहुत ज्यादा रहती है, तो इसलिए इस पर्टिकुलर ETF ने परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी दी है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि प्राइस जो है अगर ऊपर जा रहा है, अगर Momentum आ रहा है तो उसमें चांसेस हैं कि स्टॉक और ऊपर जाता रहेगा। उसका रीजन क्या है? बेसिकली जो स्टॉक मार्केट है ना वो एक पेंडुलम की तरह बिहेव करती है। अब पेंडुलम कैसे मोशन करता है, ऐसे जाता है, फिर इधर जाता है, फिर उधर चला जाता है, मतलब पहले बहुत ऊपर तक जाता है, फिर नीचे आ जाता है, फिर दूसरी डायरेक्शन में ज्यादा ऊपर चला जाता है, फिर नीचे आ जाता है। जो घड़ी का पेंडुलम है उसकी मूवमेंट कुछ इस तरह से होती है, टू एंड फ्रो मोशन होता है। अब यहाँ पर हमें क्या पता चलता है, जो स्टॉक मार्केट है उसमें ना एक तरह की एनॉमली है, एक तरह का डिफेक्ट है कि जब कोई पर्टिकुलर प्राइस है किसी स्टॉक का वो ऊपर जा रहा होता है तो वो बहुत ऊपर चला जाता है। बिकॉज होता क्या है कि जो बड़े Investor हैं जब पैसा लगाते हैं तो छोटे इन्वेस्टर्स भी आ जाते हैं, वो भी पैसा लगाते हैं, तो एक यूफोरिया क्रिएट हो जाता है। स्टॉक प्राइस एक्चुअली अपनी वैल्यू से भी बहुत ज्यादा ऊपर चला जाता है, यानी कि ऊपर जाते समय ये प्राइस जो है ओवर वैल्यू हो जाएगा, ऊपर जाता रहेगा, और अंडर वैल्यू कब होगा, जब नीचे जा रहा है तो वो अंडर वैल्यू होता जाएगा, मतलब जो उसकी एक्चुअली इंट्रिंसिक वैल्यू है कई बार उससे भी नीचे चला जाता है। यानी कि जब स्टॉक में सेलिंग आती है तो वो बहुत बियरिश हो जाता है, और वो इतना बियरिश हो जाता है कि वो अपनी वैल्यू से भी कम हो जाता है। तो इस तरह से जो इस चीज का हमने फायदा उठाना है कि जब स्टॉक बहुत ज्यादा ऊपर जा रहा है, यानी Momentum पकड़ लिया, स्पीड पकड़ लिया, अब जैसे गाड़ी है आप चला रहे हो और गाड़ी आपने गाड़ी के एक्सेलरेटर पे पैर रख दिया तो गाड़ी की स्पीड बढ़ती जाएगी और इतनी बढ़ सकती है कि वो स्पीड लिमिट को क्रॉस कर देती है, डेंजरस लिमिट तक पहुंच जाती है, ठीक है। तो इस तरह से ये भी स्टॉक का प्राइस इतना बढ़ता चला जाता है, जो ये वाला एक यूफोरिया क्रिएट होता है उसका बेनिफिट लिया जाता है इस तरह के ETFs में। इसलिए ये जो पेंडुलम का कॉन्सेप्ट है ये मार्केट के लिए बहुत यूजफुल है। मार्केट का जो बिहेवियर है वो कुछ इस तरह से रहता है। आगे देखते हैं, सो फैक्टर एंड Momentum AUM। अब ये जो स्लाइड है ये हमें क्या बता रही है, ये बता रही है कि जो सबसे ज्यादा smart beta ETFs में सबसे यूजफुल फैक्टर है वो Momentum का ही है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर कौन-कौन से फैक्टर होते हैं, क्वालिटी फैक्टर होता है, वैल्यू फैक्टर होता है, अलग-अलग टाइप के फैक्टर्स हैं जिन पे smart beta etf बने हुए हैं। पर जो Momentum है वो पिछले कुछ सालों से बहुत पॉपुलर होता जा रहा है। ये कुछ सालों से दिखाया हो 21, 22, 23, 24 जो रिसेंट दिखाया, और ये बता रहे हैं हम कि AUM, AUM क्या होता है कि जितना पैसा लगा हुआ है, असेट अंडर मैनेजमेंट, मतलब उस पर्टिकुलर ETF में कितना पैसा लगा हुआ है, कितने लोग उसमें इन्वेस्टेड है। अब यहाँ पर ये जो येलो है ये दिखा रहा है Momentum में। आप अगर देखो पिछले कुछ सालों से ये AUM जो है सारे smart beta ETFs का AUM है और इसमें येलो लाइन बढ़ती जा रही है, यानी कि लोग पैसा जो है वो Momentum में ज्यादा लगा रहे हैं। जो ये Momentum में पैसा आप देखो कितनी तेजी से बढ़ रहा है, 10,000 यहाँ पर सीआर होगा मोस्ट लाइकली, वहां तक AUM पहुंच चुका है और अदर फैक्टर्स में 25,000 आई। यहाँ पर आप रेशो देखो, दोनों की रेशो आएगी वन रेशो टू पॉइंट फाइव, पर यहाँ पर रेशो देखो यहाँ वन रेशो टेन के अराउंड आ रही है, यानी कि बहुत ज्यादा तेजी से Momentum के ऊपर फोकस बढ़ रहा है। लोगों को समझ आ रही है कि जो पैसा Momentum में बन सकता है दैट इज रियली अप्रिशिएबल।
ठीक है, और देखते हैं यहाँ पर, अब ये जहाँ पर इस स्लाइड से हमें क्या पता चल रहा है, ये जो हमारा ETF है Nifty 500 momentum 50 इंडेक्स के ऊपर बेस्ड है। ठीक है, इस ETF में पैसा कैसे लगाया जाता है, सिक्स मंथ से बारह मंथ्स के बीच में जो स्टॉक में जो भी मूवमेंट आ रही है उसके बेस पर पहले तो डिसाइड किया जाता है कि कौन से स्टॉक्स ऐसे हैं जिनमें हाई Momentum आ चुका है। उसके बाद किसी भी एक पर्टिकुलर स्टॉक में पाँच परसेंट से ज्यादा पैसा नहीं लगाते। ठीक है, मैक्सिमम एक पर्टिकुलर स्टॉक में पाँच परसेंट लगे, यानी ये उसकी वेटेज है। और रीबैलेंसिंग कब होती है? जून में और दिसंबर में, मतलब साल में दो बार रीबैलेंसिंग होती है पोर्टफोलियो की, बेस्ड ऑन कि कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जिनको निकाल देना चाहिए Momentum में से और कौन से ऐसे नए स्टॉक्स हैं जिनको ऐड कर देना चाहिए, राइट। नेक्स्ट में देखते हैं excess return over Nifty fifty। अब Nifty 50 के ऊपर ज्यादा रिटर्न इसमें कैसे है, मतलब अगर हम ये जो येलो वाला देखते हैं ना, ये आपको दिखा रहा है कि रिटर्न जो है निफ्टी का आ रहा है। देखो आप, ये वन ईयर का है और ये फिफ्टीन ईयर्स का। पिछले पंद्रह साल का अगर आप ट्रैक देखो तो निफ्टी ने तेरह परसेंट रिटर्न दिया है ऑन एवरेज एवरी ईयर, ठीक है। और ये दस परसेंट ऊपर जो एक्स्ट्रा आ रहा है ना, ये इस इंडेक्स से आ रहा है, ठीक है। अब अगर आपने इस इंडेक्स में भी इन्वेस्ट किया होता तो आपके पास पॉसिबिलिटी थी कि आप तेरह परसेंट की जगह ट्वेंटी थ्री परसेंट समथिंग इतना रिटर्न आप लेते पर ईयर, राइट। ये पिछले पंद्रह साल का। पिछले लास्ट वन ईयर में भी अगर आप देखो तो वन ईयर में निफ्टी ने दिया ट्वेंटी सेवन पॉइंट एट परसेंट, पर फोर्टी सेवन पॉइंट फोर परसेंट इतना ज्यादा रिटर्न Momentum ETF ने दिया। अब हालांकि ये ETF अवेलेबल नहीं था और इवन क्योंकि ETF अवेलेबल नहीं, कोई फंड अवेलेबल नहीं, तो हम इसमें पैसा नहीं लगा सकते थे, पर अब वो मौका आ गया है। ये हमारे पास म्यूचुअल फंड की फॉर्म में भी अवेलेबल हो रहा है और साथ में ETF की फॉर्म में, यानी हम अपना कुछ पैसा इसमें लगा सकते हैं और इतने हाई रिटर्न्स हम अचीव कर सकते हैं, राइट। आगे देखते हैं, Nifty 500 Momentum 50 index can catch market trends early with dynamic sector rotation. अब इसमें क्या होता है, जो पैसा लगता है, जो इस फंड के अंदर पैसा आता है, वो पैसा एक्चुअली जो स्टॉक्स में जाता है वो कैसे जाता है, क्योंकि जो मार्केट है उसका बिहेवियर ये होता है कि मार्केट में कभी एक सेक्टर में Momentum आ रहा होता है, कभी दूसरे सेक्टर में Momentum आ रहा होता है। तो इसको जल्दी से कैच करना होगा कि कौन से सेक्टर में Momentum आ रहा है और उसी सेक्टर में पैसा मूव करना है। तो राइट टाइम में अगर राइट सेक्टर में पैसा जाएगा तो ही आपको बेनिफिट मिलेगा। तो ये जो दिखा रखा है चार्ट, ये पिछले कुछ सालों का दिखा रहा है, पिछले ऑलमोस्ट फाइव इयर्स का चार्ट है। और ये जो अलग-अलग आप कलर्स देख रहे हो ना, ये अलग-अलग सेक्टर्स हैं और ये यहाँ पर बता दिया कि कौन-कौन से कलर कौन से सेक्टर्स हैं। जैसे ब्लू कलर है वो हेल्थ सेक्टर के लिए, ये ऑरेंज कलर जो है कमोडिटी सेक्टर के लिए। तो ये जो लेंथ है, ये जो कितना एरिया कवर कर रहे हैं, कितना बड़ा से, कौन सा सेक्टर है जिसमें ज्यादा पैसा लगा। अगर हम देखें 2020 में सबसे ज्यादा पैसा इस सेक्टर में लगा था, इस पर्टिकुलर फंड में, राइट। अब ये कौन सा कलर है, ये कलर है हेल्थ केयर, हेल्थ केयर में पैसा बहुत ज़्यादा लगा। आपको पता है कि 2020 में जब कोरोना क्रैश आया तो उस समय क्या हुआ था, उस समय सबसे ज़्यादा मूवमेंट कौन से स्टॉक्स ने दी थी? फार्मा के स्टॉक्स में, राइट। तो फार्मा स्टॉक्स में उस समय बहुत बड़ा मोमेंटम आया था। तो आप देख रहे हो कि ज़्यादा पैसा फार्मा स्टॉक्स में लगा है, हॉस्पिटल सेक्टर में लगा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ईयर में ये ऑरेंज में 2021 में ऑरेंज में ज़्यादा पैसा लगा, यानी कमोडिटीज में, कमोडिटीज में ज़्यादा पैसा लगा। और उसके बाद ग्रीन में आप देख रहे हो या ग्रे में, ग्रे कलर में सबसे ज़्यादा पैसा लगा। ये कौन सा सेक्टर था? ये सेक्टर मुझे लग रहा है यहाँ पे देख के कि ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर था, यानी आईटी में बूम आया था फिर, राइट, 2021 के दिसंबर तक। तो इस तरह से ये जो पर्टिकुलर फंड है इसमें पैसा इस तरह से एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर में मूव होता रहता है, जो कि हम खुद नहीं कर सकते। हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है कि हम सही टाइम पे ट्रेंड आइडेंटिफाई कर लें, कौन से सेक्टर में ट्रेंड आ रहा है उस सेक्टर में अपना पैसा मूव कर लें, और जो सेक्टर ऑलरेडी सैचुरेट हो चुका है वहां से अपना पैसा निकाल लें, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, ये बहुत इंटरेस्टिंग स्लाइड है, बहुत मजेदार स्लाइड है। अब क्या बता रहे हैं हम कि ये जो फंड है can catch market trends early with dynamic sector rotation, right, जो अभी हमने बात की थी, पर इलस्ट्रेशन के थ्रू बताया हुआ। अब जैसे यहाँ पर देखो ये 2020 है, ये जो कार है इस कार को फ्यूल चाहिए। अब ये फ्यूल कहाँ से लेगी? 39% जो टोटल फ्यूल ये ले रही है उसका 39% ये हेल्थ केयर से ले रही है, राइट। ये बताया कि किसमें कितनी ग्रोथ आई है। 58% जो ग्रोथ है वो आ रही है हेल्थ केयर में, वो 58% ग्रोथ वाले सेक्टर में से 39% एक्सपोजर रखा है इसने इसमें। अब 2021 में क्या हुआ, आईटी में, आईटी में 62% ग्रोथ आई, इसने अपना 40% एक्सपोजर आईटी में रख दिया, राइट। 2021 के बाद जब खत्म होने वाला था ईयर, तब 25% एक्सपोजर रखा कमोडिटीज में निफ्टी के, क्योंकि सबसे ज्यादा ग्रोथ उसी में आ रही थी। फिर फाइनेंशियल सर्विसेज में ग्रोथ आई, ठीक है, हालांकि इसमें ज्यादा ग्रोथ नहीं है, पर अगर कंपेयर करें दूसरे सेक्टर से तो इसकी ग्रोथ अच्छी है। तो 30% एक्सपोजर रखा है इसने 2022 में फाइनेंशियल सर्विसेज के ऊपर। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि काफी इंटरेस्टिंग है कि बहुत अच्छी तरह से सेक्टर्स के ऊपर पैसा जो है, सेक्टर्स के ऊपर पैसा रोटेट होता रहता है। अब इस स्लाइड में हम देख रहे हैं कि जो Momentum ETF है ये Nifty ETF के हिसाब से अगर परफॉर्म करता रहा तो परफॉर्म ऐसे करता रहा कि जब बुलिश फेस आया था तो निफ्टी ने 27% रिटर्न दिया, पर इसने 47% रिटर्न दिया, निफ्टी से मच मोर रिटर्न दिया। और उसके बाद जब बियरिश फेस आया तो उसमें आप देख रहे हो डिफरेंस, निफ्टी 38% नीचे आया और ये 42% नीचे आया, यानी बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं था। लेकिन जब मार्केट बुलिश थी तब बहुत ज्यादा डिफरेंस था, यानी कि आपको बहुत ज्यादा मौका मिला कि आप बहुत ज्यादा परफॉर्मेंस का बेनिफिट ले पा रहे हो during when market bullish phase में। और जब मार्केट बियरिश फेस में है तो आपका लॉस इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं है, यानी आपका ड्रॉडाउन उतना ज्यादा नहीं आ रहा। उसके बाद जब मार्केट दोबारा रिकवरी फेस में आई है तो उस समय भी जो ये वाला फंड है इसका रिटर्न निफ्टी से ज्यादा रहा है, राइट।
नेक्स्ट देखते हैं स्लाइड में। सो टॉप टेन कॉन्स्टिट्यूएंट्स, ये टॉप टेन कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो आप देख रहे हो ये रिसेंट है, जो अभी इस समय कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, कौन कौन से सेक्टर में कितना पैसा लगा हुआ और कौन कौन से स्टॉक्स में लगा हुआ। अगर हम देखें इंडस्ट्रियलिस्ट, इंडस्ट्रियल्स में सबसे ज्यादा पैसा लगा हुआ। इंडस्ट्रियल्स कौन से होते हैं? जो कंपनियां अलग जो प्रोडक्ट्स बनाती हैं वो दूसरी कंपनियों के लिए बनाती हैं। ऐसी कंपनियों में इस समय ज्यादा पैसा लगा हुआ बिकॉज ये सेक्टर जो है इस समय सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है। इसमें आप एग्जाम्पल के तौर पर देख लीजिए, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया या अदानी पोर्ट्स हो गया, ये कंपनियां इंडस्ट्रियल्स में आ जाती हैं, इनमें पैसा ज्यादा लगा हुआ है, ठीक है। और बाकी ये सारी जो कंपनियां अगेन मोमेंटम के बेस पे चूज की गई हैं। तो इस तरह से ये जो हम रिसेंट जो इसका कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं कि कौन-कौन से सेक्टर में कौन-कौन से स्टॉक्स में पैसा लगा वो हम देख सकते हैं। So Nifty 500 Momentum 50 TRI has outperformed Nifty 50 TRI in 12 out of last 19 years. यानी पिछले 19 साल में अगर हम देखें तो 12 साल तो ऐसे रहा है कि हर साल जो ये वाला इंडेक्स है इसने निफ्टी से ज्यादा परफॉर्म किया। अगर आप ये देखो, ये, ये जो येलो लाइन आप देख रहे हो, ये येलो लाइन इस फंड के लिए है और ये जो ग्रे लाइन आप देख रहे हो ये निफ्टी 50 की लाइन है, ठीक है। और अगर आप देखो परफॉर्मेंस वाइज, देखो इस साल ये कौन सा ईयर है, 2024 में परफॉर्मेंस है, 2023 में है, बहुत बेटर परफॉर्मेंस रही है, राइट। और लेकिन 2022 में क्या हुआ था कि निफ्टी 6% अप था और ये 8% डाउन था, ठीक है। उसके पहले देखते हैं 2021 में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है, 2020, 19 में भी ऑलमोस्ट सिमिलर परफॉर्मेंस रही है निफ्टी के राउंड। और उसके बाद 2018 में देखते हैं, 2018 में 11% डाउन रहा है ये इंडेक्स, लेकिन 2017 में अगेन 40% का डिफरेंस था और 2016 में ऑलमोस्ट सेम थे। 2015 में थोड़ा सा डिफरेंस अगेन था कि जो निफ्टी है वो माइनस थ्री में थी, लेकिन ये वाला फंड जो है 11% रिटर्न दे रहा था। तो ऑलमोस्ट एवरी ईयर बहुत ज़्यादा बेटर रिटर्न्स दिए हैं इस इंडेक्स ने। आप ये देखो यहाँ पर 2007 में, 2007 में कितना बड़ा डिफरेंस था, 57% निफ्टी ने दिया और 129%। यानी ये जो फंड है अगर हम इसकी बैक टेस्टिंग भी करते हैं, अगर हम इसको पास्ट में जाके भी देखें तो निफ्टी से ये हमेशा ओवरऑल बहुत ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता रहा है। कुछ ईयर्स एक्सेप्शंस रहे हैं पर उन ईयर्स में भी इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं था। यानी कि अगर इस फंड ने निफ्टी से कम परफॉर्म किया कुछ सालों में तो इतना कम नहीं किया कि उससे कोई फर्क पड़ता हो ओवरऑल। तो ओवरऑल हम देखें कि बहुत ही बेटर परफॉर्मेंस रही है इस पर्टिकुलर फंड की as compare to Nifty. So now here we see कि रिटर्न्स कितने आए, ठीक है। एग्जैक्ट जो नंबर में रिटर्न्स अगर हम देखें तो कितने आए। C A G R, C A G R एक ऐसा नंबर है जिससे आपको पता चल जाता है हर साल आपको कितना रिटर्न आया, एग्जैक्ट रिटर्न। अगर आपने लमसम पेमेंट की हो, 1 जनवरी को अगर आपने लमसम पेमेंट लगा दी, लमसम पैसा लगा दिया, उसके बाद आपको कितना रिटर्न आया। तो यहाँ पर आप देखो 23.8% रिटर्न अगर, अगर आपने 15 साल तक पैसा लगाया तो 23.8 मतलब ऑलमोस्ट 24% रिटर्न पैसिव इनकम के थ्रू आ रहा है। यानी इतना हैवी रिटर्न, यानी 2% पर मंथ लगा लो, 2% पर मंथ आपको जो रिटर्न है पिछले 15 साल से आपको आ रहा है एवरी मंथ।
And with passive investment, no active involvement, no active investment involved, no active trading involved, nothing is involved. ठीक है, अब यहाँ पर अगर Nifty 50 से कंपेयर करें तो Nifty 50 ने सिर्फ 13% रिटर्न दिया, यानी ऑलमोस्ट डबल, Nifty से ऑलमोस्ट डबल इसने रिटर्न्स दिए हैं अगर हम पिछले 15 साल की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्या चीज देख रहे हैं, वॉलेटिलिटी। अब ये भी देखना जरूरी है कि वॉलेटिलिटी कितनी आई, कि हमें कितना उसमें डरना कितना पड़ेगा कि मार्केट की मूवमेंट के साथ ड्रॉडाउन कितने आएँगे। तो अगर वो देखें तो कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। अगर 16.5 Nifty वॉलेटिलिटी दे रहा है तो उससे ये थोड़ी सी ज्यादा दे रहा है, ये 19 के अराउंड दे रहा है, यानी आपको थोड़ा सा फर्क पड़ेगा, पर इतना फर्क नहीं पड़ेगा कि कोई जितने रिटर्न्स आ रहे हैं ऐसे रिटर्न्स के लिए इतनी वॉलेटिलिटी मेरे हिसाब से झेलनी कोई बड़ी बात नहीं है। अब ये जो कैलकुलेशन है इसको कहते हैं रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स। इसमें वॉलेटिलिटी भी आ गई और रिटर्न्स भी आ गए, दोनों को मिला के ये फाइनली एक रेशो बनाई जाती है। इस रेशो से हमें पता चलता है कि हमें ओवरऑल इस फंड में पैसा लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। और यहाँ पर हम देखते हैं डिफरेंस सामने है, 1.3 आपको ये मिल रही है इस फंड में और 0.8 मिल रहा है आपको Nifty में, यानी Nifty से अगेन नियरली डबल, नियरली डबल आपको इसमें ये रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स की रेशो देखने को मिल रही है। अगेन that क्लेरिफाइज कि हमारा ये जो फंड है ये बहुत ही यूजफुल फंड होने वाला है और ये smart beta ETF से मुझे लगता है आज की डेट में ऑलमोस्ट लाइक ए किंग ये सामने आ रहा है। ठीक है ना, और देखते हैं आगे फर्दर स्लाइड्स में। सो, यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, हमारे पास कितने स्टॉक्स हैं। ठीक है, हमने कंपेयर करना है इसको Nifty 200 Momentum 30 से, क्योंकि ये भी एक फंड है जो काफी सिमिलर है। ठीक है, फर्क क्या है उसमें, Nifty 200 के स्टॉक्स हैं, Nifty 200 में कौन से स्टॉक्स आएँगे, देखो Nifty 50 और Nifty 50 के बाद Nifty नेक्स्ट 50, ये दोनों मिला दो तो ये लार्ज कैप के स्टॉक्स हो जाते हैं। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट 150 स्टॉक्स हैं वो मिड कैप स्टॉक्स होते हैं। ठीक है, अब ऑलमोस्ट इन दोनों को मिला दो तो मिड कैप और लार्ज कैप के मिला के आपके पास ये वाला ETF आ जाता है। इस ETF में 30 स्टॉक्स ऐसे सेलेक्ट किए जाते हैं जिनका हाई Momentum है, राइट। और यहाँ पर स्मॉल कैप के भी इंक्लूड कर लिए, सारे ही इंक्लूड कर लिए। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल 100 जो है लार्ज कैप के, उसके बाद 150 मिड कैप, उसके बाद 250 जो है वो स्मॉल कैप के। तो तीनों कैटेगरीज के सारे स्टॉक्स मिला के उसमें से 50 सिलेक्ट किए जाते हैं। तो यहाँ पर 500 स्टॉक्स हैं, यहाँ पर 200 है, यहाँ large cap and mid cap है, यहाँ large cap mid cap small cap है। ठीक है, सब में यही 6 मंथ्स और 12 मंथ्स यही जो पीरियड है उस पीरियड में स्टॉक्स की सिलेक्शन होती है। और नंबर ऑफ स्टॉक्स इसमें 30 है, इसमें 50 है। ठीक है, अब रेशो देखी जाए तो इसमें लार्ज कैप के 77% है और ये मिड कैप के 23% है। और यहाँ क्या लार्ज कैप 47%, मिड 32 और स्मॉल कैप 21% है। सीएजीआर, सीएजीआर देखो यहाँ 30% आ रही है और यहाँ 36% आ रही है। ये जो आप सीएजीआर देख रहे हो ये पिछले 15 साल की नहीं है, कुछ शॉर्टर पीरियड की है। So that's why you are seeing the higher value. Volatility क्या है, वॉलेटिलिटी में भी कोई खास डिफरेंस नहीं है, ऑलमोस्ट सिमिलर वॉलेटिलिटी है। यानी कि साफ पता चल रहा है कि ये वाला जो smart beta ETF होगा या ये जो फंड होगा, this is going to perform Much better than this previous smart beta ETF। तो हमारी जो स्ट्रेटजीज है उसमें भी हम देखेंगे कि हम इस ETF को रिप्लेस कर देंगे इस ETF के साथ, because this ETF is better performing और साथ में वॉलेटिलिटी में कोई खास डिफरेंस नहीं है, तो इट्स बेटर कि हम इस ETF को यूज करके ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स लें। तो अब इस स्लाइड में हम क्या देख रहे हैं, हम कंपेयर कर रहे हैं अगेन ये वाले दो smart beta ETFs को, और इसमें हमें ये देखने को मिलने वाला है कि कितना परसेंट एलोकेशन कौन से सेक्टर में रहा है, लार्ज कैप में रहा है या मिड कैप में या स्मॉल कैप में, किसमें ज़्यादा एलोकेशन रहा है पिछले चार पाँच सालों में। तो अगर इसमें देखें, क्योंकि इसमें तो स्मॉल कैप है नहीं, इसमें स्मॉल कैप भी है, तो ये जो ग्रे कलर आप देख रहे हो ये स्मॉल कैप के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो कि ब्लू कलर दिखा रहा है लार्ज कैप, तो मैक्सिमम एलोकेशन लार्ज कैप में रही है इस ETF में, Nifty 200 Momentum 30 का जो है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि यहाँ एलोकेशन कुछ जो है वो स्मॉल कैप में भी रही है और स्मॉल कैप की एलोकेशन कम ज्यादा होती रहती है, राइट। आप देख रहे हो कि यहाँ पर स्मॉल कैप में एलोकेशन ज्यादा थी, फिर कम होगी और फिर ज्यादा होगी, और फिर यहाँ पर अभी स्मॉल कैप में एलोकेशन कम हो चुकी है, राइट। तो इस तरह से ये एलोकेशन भी मूव होती रहती है, डिपेंड्स करता है कहाँ पर कितना ग्रोथ आ रही है, कितना कहाँ पर Momentum आ रहा है। तो इस तरह से आपकी डाइवर्सिफिकेशन बढ़ जाती है, ठीक है। This is the benefit you are getting कि आपकी डाइवर्सिफिकेशन भी बढ़ जाती है और साथ में स्मॉल कैप का जो बेनिफिट है वो भी आप ले सकते हो, बिकॉज स्मॉल कैप की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत हाई होती है, पर लार्ज कैप में रिस्क कम होता है, परफॉर्मेंस चाहे कम होती है। तब मार्केट में ऐसा सीन आ जाता है कि मार्केट का बिहेवियर बियरिश हो जाता है, तो आपका पैसा मोस्ट लाइकली लार्ज कैप की तरफ मूव होगा, बिकॉज लार्ज कैप उस समय फिर भी बेटर परफॉर्म करेंगे as compare to small cap, ठीक है। अब excess return over Nifty 200 Momentum 30, अब यहाँ पे हमें ये पता चलेगा कि ये जो पुराना जो फंड था Momentum 30 वाला, इससे क्या बेटर परफॉर्मेंस दी है ईयर बाय ईयर। अगर हम देखें तो पिछले 15 साल में देखें तो 21.8% रिटर्न दिया है Momentum 30 वाले फंड ने, पर इसने उससे भी 2% ज्यादा रिटर्न दिया है 15 साल में, जो एवरेज रिटर्न हर साल आया, ठीक है। 10 साल में भी 2% का आया था डिफरेंस, और 5 साल में देखें तो 5.7, पिछले 5 सालों में 5.7% बेटर रिटर्न्स दिए हैं इस फंड ने। और अगर पिछले 1 ईयर की बात करें तो 7.5% ज्यादा बेटर परफॉर्म किया, बिकॉज पिछले 1 ईयर से Momentum बहुत अच्छा आया, और जब Momentum ज्यादा अच्छा आता है तो ये वाला जो फंड है आपको और बेटर परफॉर्मेंस देगा, ठीक है। और यहाँ पर और कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन क्या है, offer exposure to momentum from the universe of large mid and small cap, ठीक है। Low cost exposure to momentum factor, ठीक है। आप एक बहुत छोटी वैल्यू लगा के आप ETF में इन्वेस्ट कर सकते हो, आपको पूरा पैसा नहीं लगाना, आप बहुत ही कम वैल्यू, अब जब ये ETF लॉन्च होगा मोस्ट लाइकली इसकी प्राइस फिफ्टी रुपीज के अराउंड होगी, बहुत ही स्मॉल अमाउंट, यानी कि आप अगर एसआईपी करना चाहते हो बहुत स्मॉल अमाउंट से आप इसमें एसआईपी कर सकते हो। रूल सारे ट्रांसपेरेंट है, रूल इसका बना हुआ कैसे एक स्टॉक से पैसा दूसरे स्टॉक में जाएगा, ठीक है, जो Momentum एक स्टॉक में आ रहा है वो बेसिकली क्या होता है, ये Momentum का स्कोर निकालते हैं, कैलकुलेशंस होती हैं ऑटोमेटिक, उन कैलकुलेशंस के बेस पे निकलता है Momentum का स्कोर, और जिनका स्कोर हाईएस्ट होता है पैसा वहां पर मूव होता है। यानी पूरा रूल बेस्ड है और सारा कुछ ट्रांसपेरेंट है, पैसा कैसे मूव होगा। Potential to outperform in upward trending market, जैसे मार्केट ऊपर जाने लगती है तो ये आउट परफॉर्म करेगा, ठीक है, Nifty से बहुत ज्यादा आउट परफॉर्म करने के कारण ये, इसलिए ये रिटर्न्स बहुत हाई दे पाता है। ओके, तो ये चार्ट जो है ये बहुत इंटरेस्टिंग चार्ट है और ये एक्सप्लेन कर रहा है क्या क्या हुआ पिछले कुछ सालों में। 2005 से शुरू होता है और ये जो ग्रे लाइन आप देख रहे हो ये इस फंड के लिए है, ठीक है, और ये जो येलो लाइन आप देख रहे हो ये Nifty की है। आप देखो, अगर आप पिछले शुरू में भी देखो, अगर 2005 में जब ये शुरू हुआ तब ही इसने Nifty से बेटर परफॉर्म करना शुरू कर दिया। कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि ये Nifty के बराबर आ गया, ये Nifty से ऊपर ही रहा, Nifty से तेजी से ग्रोथ शुरू होगी। यहाँ पर देखो, यहाँ 2014 में आते आते काफी डिफरेंस आ गया और उसके बाद ग्रोथ कैसे बढ़ती रही और पिछले जो पिछले चार साल हैं इसमें तो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ मिली है, कितनी फास्ट ग्रोथ आई है। सो ये जो डिफरेंस है अगेन यही डिफरेंस हमने कैप्चर करना है, बिकॉज वी वांट कि हम Nifty में तो इन्वेस्ट कर रहे हैं पर Nifty के अलावा हम इस तरह के कुछ फंड्स में भी इन्वेस्ट करें ताकि हमें हमारा जो टोटल रिटर्न है वो बढ़ के मिले, Nifty की सेफ्टी भी मिले, कुछ परसेंट हम Nifty में भी इन्वेस्ट करते हैं और साथ में हम इस तरह के फंड्स में भी इन्वेस्ट करेंगे। सो, अब ये जो लास्ट स्लाइड है इसमें मैं क्या बताने वाला हूँ, देखो हमारे पास जो इन्वेस्टमेंट करने के बहुत सारे तरीके हैं। एक मेरी strategy है ETF SIP में वर्जन थ्री जो मैंने निकाली है, उसमें हम सिलेक्ट करते हैं smart beta ETF कौन से हैं जो आज गिरे हुए हैं उनमें इन्वेस्ट करते हैं और एक स्मॉल अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं। वो इन्वेस्ट करने का मैं ये बेनिफिट है कि लॉन्ग टर्म में हमारा एक्युमुलेशन बहुत बढ़ जाती है और हम एक्चुअली पैसा सिर्फ डिप्स में लगा रहे हैं और इसमें जो भी पैसा हमारा लगता है डेली बेसिस में वो ऑलरेडी एक बैक टेस्टिंग की हुई है मैंने पिछले कुछ सालों की, जिससे हमने निकाला हो कि अगर हम डिप्स में इन्वेस्ट करते हैं, अगर मार्केट में जिस समय प्राइस लो होता है उस समय इन्वेस्ट करते हैं तो हमारे रिटर्न्स और ज़्यादा बढ़ के आते हैं, ठीक है। अब वो यूज़ करने के लिए strategy आप चाहे तो मेरा premium channel Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर आपको डेली बेसिस पे screener से ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन मिलती हैं, जहां से आप देख सकते हो कि कौन-कौन से smart beta ETFs हैं जिनके आज प्राइस गिरे हुए हैं, जहां पे आप पैसा लगाना चाहो तो लगा सकते हो। अब यहाँ पर ये जो स्लाइड है इसमें मैं क्या बताने वाला हूँ, अगर इस फंड में आप पैसा लगाते हो एसआईपी के थ्रू, क्योंकि इस फंड के रिटर्न्स बहुत स्टेबल रहे हैं और हमने देखा है पिछले 20 सालों में हमें अराउंड 24% एवरी ईयर हमें रिटर्न्स मिले हैं, यानी कि हम इस फंड को देख सकते हैं कि अगर हमारी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होती है तो 24% के हिसाब से हमें रिटर्न्स मिल सकते हैं, पॉसिबिलिटी है। इसलिए अगर हम इस पे एसआईपी करें, एक छोटी अमाउंट से एसआईपी करते हैं तो there is a high chance कि हमारा वन ईयर का टारगेट जल्दी अचीव हो सकता है। अब यहाँ पर मैंने कुछ कैलकुलेशंस करी हैं, जिन कैलकुलेशन से आपको ये पता चल सकता है कि अलग-अलग वैल्यू अगर आप इन्वेस्ट करते हो अपने बजट के हिसाब से तो आप कितने साल में वन ईयर बना सकते हो। सबसे पहले अगर आप सिर्फ सेवनटीन आपका बजट है तो पर मंथ सेवनटीन हंड्रेड आप लगाते हो ट्वेंटी ईयर्स से इस फंड में, तो आपका वन ईयर का कॉर्पस बन जाएगा, ठीक है। अगर आप फोर थाउजेंड पर मंथ लगाते हो तो पंद्रह साल में बन जाएगा, प्रोवाइडेड आप टेन परसेंट अपनी जो ई एम आई है, जो ये कैलकुलेशन है, जो वैल्यू है, इसको आप एवरी ईयर टेन परसेंट इंक्रीज करो तो ये पंद्रह साल में आपका वन ईयर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर आप सिक्स थाउजेंड पर मंथ लगाते हो तो आपको एनुअल इंक्रीज करने की जरूरत नहीं है, पंद्रह साल में वन ईयर बन जाएगा, ठीक है। अगर आप इलेवन थाउजेंड लगाते हो देन सिर्फ टेन ईयर्स चाहिए, सिर्फ टेन ईयर्स में प्रोवाइडेड आप ट्वेंटी परसेंट एवरी ईयर आप इसमें फंड में इंक्रीमेंट कर रहे हो, जो आपका मंथली जो इंस्टॉलमेंट है वो ट्वेंटी परसेंट आप बढ़ा रहे हो, तो आपको टेन ईयर्स के अंदर अंदर इलेवन थाउजेंड पर मंथ से One Crore आपका पूरा बन सकता है। अगेन अगर फिफ्टीन थाउजेंड आपका बजट है देन आपको सिर्फ टेन परसेंट इंक्रीमेंट करने की जरूरत है every year and then you can make one CR. और अगर आपका बजट ट्वेंटी थाउजेंड है, if you can invest twenty thousand per month in S I P of this fund, तो आपका दस साल में One Crore बन सकता है। In a very short time twenty thousand से आप वन ईयर बना सकते हो। तो there is a high possibility कि ये जो आप फंड है ये आपको एक अच्छा रिटर्न दे, और इसलिए बेटर है कि आप जो भी एस आई पी करते हो तो उसमें इस तरह के फंड्स को इंक्लूड करो ताकि आपका जो ओवरऑल रिटर्न है वो बढ़ जाए। ऑफ कोर्स जब आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको सिर्फ एक चीज़ में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, आपके पास डाइवर्सिफिकेशन होनी चाहिए। आप गोल्ड जैसे असेट में भी इन्वेस्ट करो, निफ्टी में भी इन्वेस्ट करो, और भी smart beta ETFs हैं जैसे क्वालिटी के बेस पे हो गया या वैल्यू के बेस पे हो गया, तो आप उनमें भी इन्वेस्ट करो। तो इस तरह से आपका एक बहुत अच्छा पोर्टफोलियो बन सकता है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को डेफिनेटली शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, वीडियो को लाइक कीजिएगा, और मिलते हैं हम इस तरह के एक और वीडियो में। जय हिंद।